हे गाइज वेलकम बेक टू माई चैनल ब्यूटी डॉल मैं हूँ डॉली तो गाइज कैसे हो आप लोग आई होप सो कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे गाइज तो गाइज आज है राम नौमी और आप सभी लोगों को राम नौमी की हारदिक बधाई और यहां पर आप दे जरूर से लाइक कर दिया करो और चैनल में नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और यहां पर हम काफी लोग हैं गाइज क्योंकि आज हम सब लोग सुबह से कहीं जा रहे थे जैसे कि मैंने काफी स्पेशल जगा जा रहे हैं और मेरे साथ मेरी मम्मी है मेरी बड़ी वा से कन्या मिली नहीं रही थी बड़ी मुश्किल से मिली है बहुत ही मुश्किल से मिली है लेकिन बहुत मतलब पुराना जो काम था वो आज हमें करना था तो इसलिए सोचा की चलो हस्बेंट को चुटी है वैसे तो हम लोग यह सोच रहे थे कि मतलब नौ दुर्गों में हим ह लोग कन्या भोज करा देंगे लेकिन क्या था ना मेरे हजबन को टाइम नहीं मिल पा रहा था तो इसलिए जब लास्ट मुमेंट पे उनको टाइम मिला और वो भी राम नौमी के दिन टाइम मिला तो इसलिए फिर हम लोग कुछ भी बिना सोचे समझे बस कन्याओं को ढूना और बस चल दिये अपने मुकाम की तरफ और यहां पर हम लोग आ चुके हैं गाइद मंदिर और यह सिद्वाबा का मंदिर है और यह मैडिकल पे है और यहां पर हम सब लोगों का आने की एक खास बज़ा है वो मैं भी आपको बताऊंगी तो यहां पर जैसे हम लोग पहुं लेकिन आज क्या होता है ना कि सबी कन्या भोज कराते हैं तो सुबह से मतलब इतने मुश्कल ने ढून पा रहे थे कि मैं बता नहीं सकते हूं और इसमें बड़ा जो मेरी दीडी मेरी जो नंद है उनका हाथ है और उनी ने सारी कन्या खटी की थी और फिर उसके बाद हम लो को लेके अंदर आ गए थे और यहां पर मंदिर जो है काफी अच्छा है मैं तो आई नहीं थी हाँ मेरे हस्बेंड जो है वही आये थे और उनी की बज़ेर से आज हम लोग कन्या भोज करा रहे हैं क्यूंकि मेरे हस्बेंड ने जो मनो कामना मांगी थी उस समय हम लोगों ने तो वो पूरी हो गई थी और बोलते हैं कि जो चीज़े अगर मुथ से निकल जाये तो उसको कर देना चाहिए तो मेरे बच्चे की तबियत बहुत ज़्यादा खराब थी उस समय यहीं पर मैडिकल पे वो एड्मिट था आप लोगों ने अगर ब्लोग फॉलो करते होगे त तो बोल दिया होगा तो फिर उसके बाद जब बच्चा ठीक हो गया सब कुछ अच्छा हो गया तो फिर यही सोचा है कि जब नौदुर्गे आएंगी फिर उसी समय हम लोग कन्या भोज करा देंगे तो यहाँ पर सारी तैयारी करके हम लोग आए हुए थे और यहाँ पर ग अन्य वाली वैसे कोई भी बात नहीं है क्योंकि हम लोग इतनी महनत से इतनी दूर से चोटी-चोटी प्यारी-प्यारी कन्याओं को लेके आए हैं और एक तोर से आज की दिन तो यह चोटी-चोटी देवियां और इनके विना तो कुछ काम होई नहीं सकता तो शायद उन ल ले लिया हूँ लेकिन ऐसा कुछ नहीं था तो उसी वारे में हम लोग बात कर रहे थे फिर बाद में वो लोग खुद परशाद इसी में ही बढ़ा के वो लोग चले गए थे और यहां पर मेरी दीदी और मैं बराबर से अच्छे से सब लोगों को पहले मैंने यहां पर सब के बाहरी पैर दुला दिये थे फिर उसके बाद यहां पर बिठाया टीका वगएरा लगाया फिर उसके बाद उनको परसाद वगएरा दिया और मेरे जो हस्बेंट है वो यहां पर अपनी पूजा वगएरा करके और यहां पर नारियल वगएरा खोड रहे थे और बहुत ख हरपूर आनंद के साथ ये काम करते हैं और यहां पर बैठे बैठे मेरे हजबन डारियल फोड रहे थे और जो पूजा थी वो उनकी समाप्त हो चुकी थी और एक साइड हम लोग खाना पीना मतलब जो भी कन्याव हो था वो करा रहे थे और सारी कन्याई जो थी उनका इतना प जाते थे दूसरे घर से निकलते थे तीसरे में और चाहे भले खाते नहीं थे लेकिन हम लोगों को गिफ्ट का और पैसो का उस समय छुटे-छुटे रहते हैं तो बहुत लालाच रहता है कि चलो कुछ न कुछ मिलेगा और बहुत अच्छा लगता था बच्पन याद आ ज देखाया और जो काम हम लोग कराने आये थे वो काम हम लोगों किया आज फाइनली हो गया था और मंदिर जो है वो बहुत ही अच्छा बना हुआ था बही मैं तो फरस्ट टैम आया हूँ मैं यहां पर कभी नहीं आया हूँ क्योंकि मेरे घर से तो काफी दूर है और यह नयाय देवी जी सब भोजन कर रही थी और जो और भी थी मतलब जो मंदिर में आ रही थी तो उन लोगों को हम लोगों ने बिठा लिया था और साथ में खिलाते जा रहे थे और यहां पर मेरी मम्मी भी मेरे साथ में थी और मेरा भाई भी मेरे साथ में था तो यहां पर सब लोग बड़ी आनन्द लेते जा रहे थे और खुसी का एक तौर से माहौल सा हो गया था और जब ऐसा कुछ समय चलता है जब मतलब कारिक्रम कोई भी हो चाई चोटा हो बड़ा हो बहुत ही अच्छा लगता है और कोई भी ऐसा काम करो ना बहुत ही मतलब अलग सा मन खुस और प्रशन हो जाता है तो यहाँ पर जैसे ही कन्या भोज गया वैसे ही चोटी चोटी देविया भगवान जी के आसी रवाद लेने के लिए पहुँच गए थी और बहुत खेल रहे थे बच्चे बहुत खुस थे हो मंदिर बाकई में मतलब काफी बड़ा था अच्छा था और पंडिजी ने पूरा सहयो किया हम लोगों के साथ और जो उनकी मिसिफ थी उनलोगों ने पूरा सहयो किया और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह हमेन मंदिर और जो है पट जो है लग चुके थे जब हम लोग आये थे तब यहाँ पर खुले हुए थे और बच्चे दर दर घूम रहे थे तो मैंने का कि सब लोगे खटे हो जाओ और यहाँ पर सबसे पहले दीदी ने आसीरवाद लिया और मेरी जो दीदी है वो हम लोगों का बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर देती है और क्योंकि मैं थोड़ी बहुत जानकारी जो नहीं भी होती है न तो उसके बारे में भी दीदी बगरा बता देती है मुझको तो यहाँ मेरे घर के पास ही रहती है तो पूरा सपोर्ट मिल जाता है दीदी का और यहां पर फिर उसके बाद लास्क में सारी कन्या इतर उदर गूम रही थी मैंने का कि चलो जो इनको देना है वो तो मतलब जो भी हम लोगों को देना था वो हम लोगों ने पहले ही जो बना वो दे दिया था और उसके बाद बस लास्क में मैंने सब ही के पैर चुए और सबसे आसीरवाद लिया और आज के दिन क्या यह तो चुझो चुटी चुटी देविया रहती है तो वाकई में इनका जो आसीरवाद है वो मिला रहे तो बहुत ही सही रहता है और मेरी जो सबसे चुटी देवी थी वो नहीं आपाई जिसका नाम है अराबी आप लोग सभी जानते होगे और वाकई में मतलब उसको ले के आने का तो बहुत था लेकिन उसकी तबियत एटा मुमेंट खराब हो गई थी उसको जी आषिरवाद लिया और पिर उसके बाद हम लोग निकलने की जो है वो तयारी में थे क्योंकि लेट काफी हो गए थे और फिर मैंने भी यहाँ पर असीरवाद लिया और सभी की पुजा हो गए थी सभीने असीरवाद ले लिया था सबसे लाफ्स में मैंने लिया था फिर उसके बाद हम डोने का कि चलो अब चलते हैं क्योंकि काफी देर हो गई थी और जैसे हम लोग बाहर की तरफ आने लग गए थे तो बाहर आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा मतलब माहौल था धूप चरूर थी लेकिन पेड के नी है ना तो वो जाने पता नहीं कहां चला गया था उसके चक्कर में हम लोगों को आदा घंटा वेट करना पड़ा और टाइम जो है वो हमारा बरवादी हो गया था फिर हम लोग यहीं पर थोड़ी देर वेट करते रहे उसका और उसका नंबर जो था वो मेरे हस्बंड के पा और इन सब चीजों के लिए हम लोग अलेडी तैयारी रहते हैं और यहां पर मैं सबसे बोल रही थी कि चलो सारी देवियां मेरे यूटूब फैमली से हाई हेलो कर दो तो यहां पर यह चोटी चोटी प्यारी प्यारी जो देवियां थी वो सब हमारे जहां हम लोग रहते है वहीं से लेके आये थे वहीं उसी एरिया की थी और जिम्मेदारी से हम लोग इनको लेके आ गए थे और जिम्मेदारी से इनको छोड़ेंगे इनके घर तक और इनके साथ मेरे बच्चे भी थे और एक और था तो तीन लंगूर थे और वाकी सब कन्याए थी तो यहाँ पर जो बस बेट हो रहा था आटो वाले का और यहां पर मैं आपको दिखाती हूँ कि मंदर किस तरीके से बाहर से लगता है काफी अच्छा था और फिर उसके बाद थोड़ी देर हम लोगों ने वेट किया यहीं पर सब लोगों ने गनने का जूस भी पिया और जब थोड़ा और वैसे भी जब कोई काम करते है ना और इस टाइप का कोई काम होता है ना तो ना सर्दी लगती है ना गर्मी लगती है बस काम में ही मन लगा रहता है बस थोड़ा सा आटो वाले ने परिशान कर लिया था लेकिन हाँ काम सारा अच्छे से हो गया था फिर उसके बाद हम लोग बैठ गए थे सब लोग आटो में और छोटे छोटे से बच्चे थे तो कहां कौन बैठ गया था पता ही नी चल रहा था और कोई दिक्कत परिशानी हुई ने इतने सारे लोग सब सोची आप एक ही आटो में आ गए थे और वाकई में बहुती आनंद और बहुती मन ख सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहीएगा तो चलिए मिलते हैं आपने नेक्स्ट वीडियो में ओके बाई बाई लवी ओल गया